हम आपको ये बताने वाले हैं कि आप विध्वा औरत के साथ कैसे सेक्स कर सकते हैं या फिर अगर आप किसी विध्वा औरत को चाहते हो तो उसे कैसे पटा सकते हैं या कैसे उस औरत के दिल में आपके प्रती प्यार की भावना का निर्मान कर सकते हैं किसी भी विध्वा औरत को सेक्स करने के लिए काफी परेशानिया उठानी पड़ती है क्योंकि उसका खुद का अपना पार्टर उसके साथ नहीं होता है और समाज के दर से वो औरत हमेशा अपना जीवन डर-डर के व्यतीत करती है ऐसे में उसको अपनी खुद की भावनाओ को दबाना पड़ता है फिर चाहे उसकी किसी भी प्रकार की इच्छा क्यों ना हो वो पूरी करना उसके लिए कटिन हो जाता है लेकिन फिर भी उस औरत को अपने हग के लिए जीना पड़ता है अगर आपके मुहले में या आपकी जान पहचान में कोई विध्वा औरत है तो उसके बारे में जानना शुरू करें जैसे कि उस औरत के बीते हुए कल के बारे में किस वजह से वो औरत विध्वा हुई है या फिर उस औरत की मजबूरी क्या है उस औरत के परिवार के बारे में जाने ऐसा नहीं है कि सामने वाली औरत अगर विधवा हो तो वो सिर्फ आपकी इस्तिमाल के लिए है अगर आप सच में किसी औरत से प्यार करते हैं तो आप उस औरत के साथ सेक्स कर सकते हैं अगर उस औरत की इजाजत हो और उस औरत की भी इच्छा आपके साथ सेक्स करने की हो तो इसमें किसी भी तरह से गलत बात नहीं है आजकल सोशल मीडिया के जमाने में आप किसी भी महिलाओं से ओनलाइन संपर्क कर सकते हैं फिर चाहे वो फेस्बुक के जरिये हो या इंस्टाग्राम के जरिये हो या फिर डेटिंग एप के जरिये आप किसी के भी साथ ओनलाइन बाते कर सकते हैं और इसी ओनलाइन प्लैटफॉर्म के जरिये आप जो औरतों के साथ संपर्क कर सकते हैं जिससे आप online chatting calling कर सकते हैं और विध्वा औरतों के साथ दोस्ती बना सकते हो। सेक्स करने के तरीके एक जैसे ही होते हैं, फिर चाहे सामने औरत हो या पुरुष हो सेक्स करने की प्रक्रिया एक ही होती है। सिर्फ सेक्स की कामुपता पर निर्भर होता है कि सामने वाले इंसान को किस प्रकार के सेक्स में ज्यादा इंटरेस्ट है। इस तरह का सेक्स पसंद है ये आपको जानना है। और फिर उसके बाद विध्वा औरत की इच्छा अनुसार आप उसके साथ सेक्स कर सकते हैं और उसे सेक्स का काम है। और साथ ही साथ आप उसके साथ सेक्स करने का आनंद उठा सकते हैं। वैग्यानिक यह नहीं जान पाए है कि मनुश्यों के जानगों पर बाल क्यू होते हैं लेकिन वे सिधान्त देते हैं कि बाल फेरोमोन या यौन सुगंध रखने वाले स्राव को फसाते हैं